मैं आज बना रही हूँ क्रिस्पी मेंस डंपिलिंग्स यह बहुत टेस्टी और क्रिस्पी बनती है मुझे उमीद है कि आपको मेरी रेस्पी जरूर पसंद आएगी इसके लिए पहले मैं डोग गुंदूँगी डोग के लिए जो इंग्रिडियंट्स चाहिए उनमें है नमक एक चाय का चमच सिरका एक खाने का चमच बेकिंग पाउडर एक चाय का चमच ओईल चार खाने का चमच और मैदा ठाई काप सबसे पहले मैं मैदे में नमक और बेकिंग पाउडर डाल कर अच्छी तरह मिक्स करूँगी फिर मैं इसमें सिरका और ओयल डाल कर मिक्स करूँगी और फिर एक कप पानी थोड़ थोड़ा एड़ करके सक डोग गून लूँगी मैंने डोग को गून लिया है और अब यह हातों पर भी नहीं चिपक रहा है इसका मतलब है कि डोग बहुत अच्छा गुंदा है आटा गुनने के लिए एक कप पानी में से भी थोड़ा बच किया है अब मैं डोग पर हाथ से थोड़ा ओयल लगाऊंगी और प्लास्टिक रैप से रैप करके 20 मिनट के लिए रख दूँगी तब तक मैं डंपलिंग्स की फिलिंग तियार करूँगी मैंने एक पैन में चार खाने के चमच ओयल एड़ किया है अब मैं एक मीडियम साइज की चॉप की हुई प्याज और तीन चॉप की हुई हरी मिर्चे एड़ करूँगी एक दो मिनट फ्राइ करने के बाद एक टीजपून पिसा लसन अधर डाल कर फ्राइ करूँगी मैंने 300 ग्राम बीफ का कीमा लिया है और उसे अच्छी तना धो लिया था अब मैं वो एड़ करूँगी और एड़ करके थोड़ी देल कीमे को फ्राइ करूँगी केमे को 3-4 प्राइब करने के बाद एक चुथाई चाय का चमट अजवाइन डालूंगी एक चाय का चमट सुख्य धनिया एड़ करूंगी और एक चाय का चमट चार्ट मसाला एड़ करके मिक्स करूंगी नमक हस्बे जायका कश्मीरी लाल मिर्च आदा चाय का चमट कुटी लाल मिर्च एक चाय का चमट और कुटी काले मिर्च आदा चाय का चमट चार करके अच्छी तरह मिक्स करूंगी और एक कब पानी डाल कर कीमे को 15 मिनिट के लिए अल्की आच पर पकने के लिए रख दूंगी 15 मिनट हो गया, कीमा अच्छी तरह गल चुका है मैं ऐसे कुछ देर भूनूंगी और एक बॉल में निकाल कर ठंडा होने के लिए रख दूंगी 20 मिनट हो गये हैं, अब मैं डो को दो हिस्सों में डिवाइड करूंगी और दो हिस्सों में डिवाइड करने के बाद मैं इसके दो पेड़े बना लूँगी और पहले एक पेड़े की बरी रोटी बेल लूँगी बेल इसके बिवाइड़े हैं, निक रुझे की बाद में डो दो हिस्सों में डिवाइड की की बढ़े लूँगी अब मैं एक ग्लास से छोटी गोल्ड टिकियां बना लूँगी मैं दूसरे पेड़े को बेल कर भी इसी प्रोसीजर से टिकियां बना लूँगी कीमा ठंडा हो गया है और मैं ने इसमें छे खाने के चमच मियोनी जैट किये हैं मैं ने डंपिलिंग्स की शेप ग्लास से काट कर बना ली थी अब मैं फिलिंग करूंगी मैं एक खाने का चमच कीमे की फिलिंग को टिकि के दरम्यान में रखकर किनारों पर पानी लगा कर इसे फोल्ड करके इस तरह चिपकाऊंगी कि हाफ मून की शकल बन जाए और किनारों को अच्छी तरह जोड़ने के बाद मैं किनारों पर फॉक्स से निशान बना लूँगी मैं ऐसी तरह साई डंप्लिंग्स बना लूँगी ये ख्याल रखिएगा किनारे अच्छी तरह चिपकाएं ताके फिराए होते हुए डंप्लिंग्स खुलना जाएं मैंने साई डंप्लिंग्स बना ली हैं और ये कीमा बच किया है मैं इस कीमे से समोसे बना लूँगी मैंने हलकी आज़ पर ऑईल गरम होने के लिए रख लिया था अब मैं इसमें डंप्लिंग्स फ्राइ करूँगी डंप्लिंग्स का कलर गोल्डन हो गया है अब मैं इनने निकाल लूँगी और मैं साई डंप्लिंग्स इसी तरह फ्राइ कर लूँगी मैं इसमें प्राइब लूँगी अगर आपको मैं रख लगी तो इसे लाइक करें शेयर करें सोचल मीडिया पर और मेरे चानल को ज़रूर सब्स्ट्राइब करें और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजेगा ताकि आपसे मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो फिर से न्यू वीडियो और न्यू रेसिपी लेकर आऊंगी तब तक आप सब लोग अपना ख्याल रखें अलाहाफिज